सुश्री शीतल देवी।
कहते हैं, हौसले अगर बुलंद हो तो मुश्किल से मुश्किल लक्ष्य भी हासिल किया जा सकता है और यही करके दिखाया है भारत की बेटी और विश्व की number one para archer Sheetal Devi ने। और आज जब राष्ट्रपति भवन में अर्जुन पुरस्कार के लिए उनका नाम लिया गया तो पूरा हॉल तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा।
सुश्री शीतल देवी।
हर कोई उन्हें अवार्ड लेते देख खुश हो रहा था। उन्हें देखकर सिर्फ यही लग रहा था कि शारीरिक अक्षमता होने के बावजूद अगर मनोबल ऊंचा रखें तो मंजिल पाई जा सकती है। महज दो सालों में शीतल देवी ने वो सब करके दिखाया है जिसकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता है। चौदह साल की उम्र तक उन्हें यह तक नहीं मालूम था कि उन्हें तीरंदाजी करनी है और आज वो विश्व की नंबर वन para Archer है। ये सब हासिल करने के लिए कड़ी मेहनत, हौसले और जज्बे की जरूरत रहती है जो उनमें कूट कूट कर भरा है। जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ के दूर दराज के गांव लोईधार की रहने वाली पैरा तीरंदाज शीतल देवी उन छब्बीस खिलाड़ियों में शामिल थी जिन्हें आज प्रतिष्ठित जिन्हें आज प्रतिष्ठित अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्हें आज जब राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सम्मानित किया तो पूरा हॉल तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा। शीतल देवी ने पिछले साल अक्टूबर में अपने पहले एशियाई पैरा खेलों में रिकॉर्ड तीन पदक जीते। प्रभावशाली प्रदर्शन में मिश्रित युगल और महिला व्यक्तिगत वर्ग में दो स्वर्ण पदक और महिला युगल कंपाउंड में एक रजत पदक शामिल था। एकलव्य की कहानी तो आप सभी ने सुनी होगी। कहा जाता है कि गुरु द्रोणाचार्य ने गुरु दक्षिणा में एकलव्य से उनका अंगूठा मांग लिया था ताकि उनका प्रिय शिष्य अर्जुन जो है वो दुनिया में सर्वश्रेष्ठ कहलाए। वहीं अगर शीतल देवी की बात की जाए तो उनके दोनों हाथ ना होने के बावजूद भी वो अर्जुन की तरह मछली की आंख में सटीक निशाना लगा सकती हैं। चौदह साल की उम्र तक शीतल देवी तीरंदाजी की एबीसीडी तक नहीं जानती थी, लेकिन साल दो हज़ार इक्कीस उसकी जिंदगी में बड़ा बदलाव लेकर आया। उस साल शीतल ने सेना के एक इवेंट में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। यहाँ एक एनजीओ की नजर उस पर पड़ी। उसने शीतल की जिंदगी संवारने का बीड़ा उठाया। शुरुआत में योजना कृत्रिम हाथ लगवाने की थी, लेकिन कुछ कारणवश ऐसा नहीं हो पाया। इसके बाद कुछ और टेस्ट हुए और इनमें पाया गया कि शीतल के पैर काफी मजबूत हैं। इस पर एनजीओ ने उसे पैरों से तीरंदाजी करने की सलाह दी। बस यहीं से शीतल की जिंदगी बदल गई। वो कटरा स्थित माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड तीरंदाजी अकादमी के कोच कुलदीप वेदवान के संपर्क में आई। उसकी प्रतिभा देख कुलदीप ने काफी रिसर्च कर उसके लिए विशेष धनुष तैयार कराया, जिसे हाथ से नहीं बल्कि पैर से चलाया जाता है। और अब दुनिया विश्व की number one para archer Sheetal Devi को गोल्डन फीट के नाम से जानती है और आज उन्हें अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
Para तीरंदाजी खेल विधा की उत्कृष्ट खिलाड़ी सुश्री शीतल देवी ने 2023 को हांगझू चीन में आयोजित चौथे पैरा एशियाई खेल में तीन स्वर्ण पदक, महिला व्यक्तिगत
कंपाउंड एवं मिश्रित। 2023 को पिल्सन चेक गणराज्य में आयोजित विश्व पैरा तीरंदाजी चैंपियनशिप में एक रजत पदक, महिला व्यक्तिगत कंपाउंड जीता।
सुश्री शीतल देवी को पैरा तीरंदाजी में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों को मान्यता प्रदान करते हुए वर्ष 2023 के लिए अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। सुश्री शीतल देवी।